आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से कराने वाले हैं जिनके माथे पर बिंदी और उनके मुख से हिंदी बहुत ही प्यारी लगती है। वो एक प्रसिद्ध कवित्री हैं, आलोचक हैं, अनुवादक हैं और जब भी उनकी बात होती है तो तमाम महिलाओं का सिर गर्व से ऊंचा हो जाता है। महज 10 साल की उम्र में ही उन्होंने कविता लिखना शुरू कर दिया था और इसी उम्र में उनकी कविता विभिन्न समाचार पत्रों में प्रकाशित भी होने लगी थी। वो जब भी महिलाओं के साथ बैठती हैं, उनके दुख दर्द को न सिर्फ उनके हालचाल को पूछती हैं, बल्कि अपनी कलम के माध्यम से उनको कविताओं में पिरोती हैं और पाठकों के सामने पेश करती हैं। 1955 में Sahitya Academy पुरस्कार की घोषणा हुई और तभी से Sahitya Academy पुरस्कार दिए जाते हैं, लेकिन कविताओं के लिए किसी भी महिला को अभी तक पुरस्कार नहीं मिला था। वो पहली ऐसी महिला मिली जिन्हें हिंदी Sahitya Academy ने उनकी कविताओं के लिए सम्मानित किया है। उनका नाम है Anamika. Anamika जिसका अर्थ ही है गुणों से भरी हुई। बहुत स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश में Anamika जी। पूरे Doordarshan परिवार की तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई जो आपको ये अवार्ड मिला है।
ये हम सबका साझा अवार्ड है। दुनिया में पुरस्कार हो या तिरस्कार हो, साझा ही होता है। एक पूरे समाज का कि लाभ हानि का एक आकलन। कहते हैं तुलसीदास, हानि लाभ जीवन मरण, जस अपजस विधि हाथ। ये जिसको विधि कहा जाता है वो भी एक संयुक्त समझो कि एक बैंक अकाउंट है जिससे हम विड्रॉ करते हैं कभी-कभी।
बिल्कुल, आपकी बातें ही ऐसी होती हैं जो दिल को छू लेती हैं और तमाम स्त्रियों के लिए आपने बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं। अ, अगर मैं आपकी जर्नी को लेकर बात करूं, जैसा कि कार्यक्रम की शुरुआत में ही मैंने कहा कि महज 10 साल की उम्र से ही आपने कविताओं को लिखना शुरू कर दिया था, तो कैसे आपके यहाँ पर कविताओं की शुरुआत हुई? अक्सर लोग अंताक्षरी जब खेलते हैं तो उसमें हिंदी गाने होते हैं, गानों के माध्यम से अंताक्षरी खेली जाती है, लेकिन मैंने सुना है कि आपके घर में तो कविताओं की अंताक्षरी खेली जाती थी।
मेरे माता-पिता दोनों बचपन से ही साथ रहे थे। मेरे दादा और नाना भी दोस्त थे और ये लोग साथ-साथ कविताओं जैसा ही जीवन जीते रहे थे।
तो साथ पढ़ाई की और हमारे घर में बहुत बड़ी एक लाइब्रेरी बन गई। तरह तरह की कविताओं की किताबों से दो जनरेशन, दो पीढ़ियों से जो जमा थी, वहाँ पारायण का कोई भी दुख की बात होती थी, सुख की बात होती थी, कहीं कोई तकलीफ़ से दुखी होके आता था इन लोगों के पास, ये लोग कविताएँ, और इन लोगों को कंठस्थ रहती थी कविताएँ। और पिताजी खुद भी लिखते थे, इतना बढ़िया, उनके भी पढ़ने वाले बहुत थे, माँ भी लिखती थी। तो मैं देखती थी कि वो जब किसी को कुछ समझाते हैं तो कविता के माध्यम से ही समझाते हैं। तो ये मुझे लगा कि शायद कविता एक ऐसा, ऐसी लीला भूमि है जिसमें सब दुख सुख हाथ पकड़ के घुमरी परैया जैसी खेलने लगते हैं और कुछ है इसमें प्राण तत्व जगाने वाली बात होती है। प्राणों में प्राण लौट आते हैं, पांच प्राण होते हैं ना हमारे, कहते हैं वो प्राणों के पंछी जब उड़ने लगते हैं पांच दिशाओं में, दस दिशाओं में, तो लगता है कि जान में मतलब जान अटक गई, यहाँ पर आके गले में कुछ प्राण अटक गए। और उसके बाद कविता का अगर आप पारायण करें पूरी, तो चक्र जैसे खुल जाते हैं, सा, सारी अवरुद्ध जो चीज़ें हैं, चेतना के द्वार हैं, वो खुल जाते हैं। ये मैंने बचपन से देखा था। तो ये देखते हुए कविता के साथ खेलने खालने ओढ़ने बिछाने का रिश्ता बन गया। पिताजी मेरे साथ ही नहीं, मेरे पूरे मोहल्ले के बच्चों के साथ। मुझे याद है उन दिनों इकहत्तर का ज़माना था और हम अक्सर ब्लैक आउट होते थे उस समय। ब्लैक आउट क्यों होते थे कि भारत पाक युद्ध, भारत बांग्लादेश वाला युद्ध चल रहा था, तो पता नहीं डिज़ास्टर मैनेजमेंट में कुछ होगा, तो हम लोगों को बहुत बहुत देर तक बिजली गुल हो जाती थी। तो मैं देखती थी कि बिजली जब गुल होती है तो कविताओं की अंतराक्षरी खेलते हुए हम जैसे लुका छिपी खेलते थे ना, वैसे शब्द और अर्थ जैसे लुका छिपी खेलते हैं कविता में। और एक तरह से जब अंदर कहीं ब्लैकआउट होता है या बाहर कहीं ब्लैकआउट होता है, अगर एक रूपक की तरह देखिए, तो झप से कविता अपनी लालटेन की लौ ऊंची कर देती है।
जी।
ये मेरे प्रत्यक्ष अनुभव का हिस्सा है, तो ये मैं आश्वस्त हूँ इसको लेकर।
हम्म। हम्म, मतलब जिस उम्र में जो बच्चियां हैं वो गुड्डे गुड़िया का खेल खेलती हैं, उस उम्र में आप कविताओं का खेल खेलती थी।
वो एक तरह से एक कविता से आप कुछ भी बना सकते हैं। एक क्रेयॉन जैसे होता है ना, बच्चों को आप देते हैं, वो एक लुगदी सी होती है जिससे आप कुछ भी गढ़ सकते हैं।
जी। हम्म।
तो शब्दों के आकाश में आप अर्थ की कोई भी पतंग उड़ा सकते हैं, ऐसा शब्द कुछ भी बना सकते हैं, आप अपना एक नया जीवन रच सकते हैं।
हम्म।
जीवन क्रम, ये विश्वास मुझे माता पिता ने बहुत पहले से दिलाया और मैंने देखा कि कैसे जीवन बदलता है कविता से।
जी, इसीलिए बिल्कुल, और इसीलिए कहा जाता है कि जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि। कवि तो कहीं भी बैठे-बैठे पहुँच जाते हैं।
वो ऐसा है ना रेशु कि अंतरंग गपशप, अगर आप हृदय संवाद किसी से साध लेते हैं ना और उसकी स्मृतियों में गहरी डुबकी लगा सकते हैं।
<laughs> जी।
स्मृतियाँ दो तरह की होती हैं, एक तो वैयक्तिक, एक जातीय स्मृतियाँ होती हैं। वैसे तो कई तरह की, अब तो मैं परामनोविज्ञान की जो बातें होती हैं उसमें इवोल्यूशनरी मेमोरी और पता नहीं कितनी तरह की श्रेणियाँ, जब हम पत्थर से दूब बने थे, दूब से फिर ऐसे हुए, इवोल्यूशन का डार्विन के बाद से लगातार ही अध्ययन हो रहा है। तो हमारी चेतना में कई तरह के के अनुभवों की परतें होती हैं। कविता उसी में दस्तक दे दे के धीरे धीरे वो जागरण सा पैदा करती है, अंदर की उठ जाता है कुछ। तो ये मैंने प्रत्यक्ष देखा है प्रयोग। गांधी जी के को बहुत मानते थे घर वाले, तो सत्य के साथ जो प्रयोग की बात उन्होंने की, तो प्रयोग शब्दों में भी जो अर्थ और सत्य की अलग अलग तहें छपी छुपी हुई हैं, उनके साथ प्रयोग कविता में होता है।
बिल्कुल, मतलब बचपन से ही जी, जी, जी।
तो लेबोरेटरी से प्रूफ्ड एक तरह से।
बचपन से ही नए-नए शब्दों का प्रयोग करना आपको आ गया।
हाँ, और उससे आप कोई संसार जो आपको जैसा जैसा संसार हम गढ़ना चाहते हैं वो हमें मिलता तो नहीं है, तो कुछ चुने हुए शब्द और बिंबों से हम एक प्रतिसंसार रच देते हैं।
हाँ। हम्म।
और अंतरंग गपशप करना सिखाती है कविता।
हम्म।
आप किसी की भी स्मृतियों में, गहरी स्मृतियों में डुबकी लें या उसके सपनों में कहीं उड़ान भरें। मुझे तो कभी-कभी ऐसा लगता है रेशु कि सावन का झूला तुमने कभी झूला है, झूली हो, मतलब कभी झूली हो तो तुमको लगा होगा कि पींग बहुत लंबी लेनी पड़ती है, है ना?
जी, बिल्कुल, बिल्कुल झूला है। हम्म।
तो सपनों और स्मृतियों के बीच एक लंबा लंबी पींग लेके कविता चलना सिखाती है और इसीलिए अंतरंग संसार गढ़ने में कविता हमारी मदद करेगी। आज का हमारा संसार बहुत स्पर्धा शासित है। हमारे जीवन का बीज शब्द स्पर्धा हो गया है। कट थ्रोट, अंग्रेजी में तो और क्रूर, कट थ्रोट कंपटीशन। हिंदी में उसका अनुवाद हमने थोड़ा सा सरस किया है, हम गिरह कट तक आए हैं, कट थ्रोट तक से <laughs> चलो गिरह ही कटी कट ले, गला नहीं कटा, लेकिन फिर भी, लेकिन सहकारिता है हमारे जीवन का मूल शब्द, बीज शब्द।
जी। हम्म।
ये कविता सिखाती है। कविता जितनी सहकारिता किसी में नहीं है। नाटक से संलाप लेती है, मतलब डायलॉग लेती है, कथा तत्व से लेती है कुछ, और घर मोहल्ले की लड़की की तरह सबसे कुछ कुछ लेके एक नया संसार गढ़ लेती है।
बिल्कुल।
और सबको सबको लेके साथ चलने का इसका जो जज्बा है वो उसे एक जनतांत्रिक विधा बनाता है।
हम्म। जी, जिस अ, आपको कविता संग्रह के लिए अवार्ड मिला है, Sahitya Academy पुरस्कार आपको मिला है, टोकरी में दिगंत थेरी गाथा 2014, ये मैंने पढ़ी भी है, इसको आपके मुख से मैं सुनूंगी भी।
जी।
लेकिन जैसे कि हम आपके बचपन को लेकर बात कर रहे थे, तो बचपन की जो रचनाएं हैं वो तो आपके जहन में अभी भी होंगी। मैं ये तो आपसे नहीं कहूँगी कि जो आपकी पहली कविता आपने लिखी थी वो सुनाइए, क्योंकि कई बार उसको सुन चुके हैं। कुछ बचपन का और हो जाए आज।
ठीक है, मैंने बाद में और शुरू से ही बच्चों को लेकर बहुत लिखा था।
अच्छा।
तो कूड़ा बीनने वाले जो बच्चे आते थे ना मोहल्ले में, वो मैं छोटी थी तब की ही ये कविता है, स्कूल की ही लिखी हुई है, लेकिन मैं आपको सुनाना चाहूँगी।
जी। जी।
आपने बहुत सुंदर सवाल किया, मेरा मन था, कोई ऐसे पूछता नहीं है, तो आपने पूछा कूड़ा बीनते बच्चे, और मैं देखती हूँ कि मैं उस समय के देखे हुए बच्चे अभी भी उसी स्थिति में हैं। हमारे समाज में कोई ऐसी प्रगति नहीं हुई है कि उन्हें हम चौराहों से भीख मांगते हुए अपनी गोद में उठा के घर ले आएँ, पढ़ाएँ लिखाएँ। तो ये कूड़ा बीनते हुए बच्चे, ये बाल मजूरी हट गई है मगर फिर भी ये तो चल रहा है। उन्हें हमेशा जलती रहती है, उनके पेट में चूहे कूदते हैं और खून में दौड़ती है गिलहरी। बड़े बड़े डग भरते चलते हैं वे तो, उनका ढीला ढाला कुर्ता तन जाता है फूल कर उनके पीछे, जैसे कि हो पाल कश्ती का। बोरियों में टनन टनन गाती हुई रम की बोतलें उनकी झुकी पीठ की रीढ़ से कभी-कभी कहती है, कैसी हो, कैसा है मंडी का हाल। बढ़ते बढ़ते चले जाते हैं वे पाताल तक, और वहाँ लग्गी लगाकर बैंगन तोड़ा करने वाले बौनों के वास्ते बना देते हैं माचिस के खाली डब्बों के छोटे छोटे कई घर। खुद तो वे कहीं नहीं रहते, पर उन्हें खूब पता है घर का मतलब। वे देखते हैं अक्सर चींटे भी कूड़े के ठोंगों से पेड़ा खुरच कर ले जाते हैं अपने घर। ईश्वर अपना चश्मा पोंछता है कागज की पन्नी उनसे ही लेकर।
बहुत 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 शानदार। ये तो आपके बचपन की कविता की यहाँ पर बात हुई।
हम्म, हम्म।
अगर फिक्शन को लेकर बात करें तो इसकी शुरुआत कब हुई?
फिक्शन की शुरुआत मेरे ग्रेजुएशन नहीं, हाँ ग्रेजुएशन के दिनों में हुई, लेकिन इसका बीज वपन भी बचपन में हुआ था, क्योंकि मेरे क्लास में जब मैं स्कूल में थी, एक लड़की बड़ी खामोश और बहुत सुंदर सी आई थी पढ़ने।
हम्म।
वो किसी से बात ही नहीं करती थी, लेकिन चुपचाप कोने में बैठी रहती थी। तो मुझे बड़ी बहुत आकर्षित करता था उसका मौन और उसका सौंदर्य भी। और किसी से नहीं मिलने जुलने का उसका जो ये एक निर्णय था, उसके प्रति मेरे मन में बहुत उत्सुकता थी कि आखिर क्या है जो ये किससे बात नहीं करती। एक बार मैं अपनी, मेरी मासी थी, उसकी शादी हुई, तो होता है छोटी मासी या छोटी बुआ की जब शादी होती है तो बच्चों को बहुत हाहाकार समझता है, वो मिलने जाते हैं उनसे।
हम्म। जी।
तो हम लोग पूरी गाड़ी भर के, हम लोग जो बच्चे थे उस समय, वो मासी के घर गए, नई ससुराल गए उनके। तो रास्ते में एक मोहल्ला पड़ा जहाँ पर मैं बहुत एक दो बार पहले भी उस मोहल्ले से गुजरी थी, जहाँ स्त्रियों के नाम ही लगे थे सब जगह। और वहाँ मैंने देखा कि स्कूल ड्रेस के ऊपर मतलब अपना मोज़ा जूते के ऊपर घुंघरू बांधकर, मोज़ा था ये नहीं था, जूता नहीं था, घुंघरू बाँध के बहुत थकी हुई वो दरवाजे पे खड़ी है। जैसे ही उसकी मेरी, अच्छा हमारे जो ड्राइवर बाबा थे, माणिक शाह के ड्राइवर भी थे, तो वो उन्होंने वहाँ होम्योपैथी की एक दुकान थी, वहाँ रुक के वो होम्योपैथी की कुछ दवाएँ लेने लगे। वहाँ देखा हमने कि गाड़ी रुकी और उसकी आंख से हमारी आंखें मिली। उसके बाद ऐसा लगा कि कोई गौरैया कट के गिर गई है पंखे से लग के, और आंख उसने ऐसे झुकाई और बाहर अंदर भाग गई। फिर वो स्कूल नहीं आई दोबारा। उस समय तो मुझे बात आधी समझ में आई, आधी नहीं आई। बाद में जब मुझे पता चला कि वो बहू बाजार की बच्ची थी, उसकी माँ वहाँ पर जो वहाँ का गायक मतलब लालटेन बाज़ार कहलाता था वो इलाका, जो पुश्तैनी गायिकाओं और नर्तकियों का था, तो वहाँ से वो बच्ची आई थी हमारे स्कूल में और इसीलिए उस किसी से नहीं कुछ बोलती थी।
हम्म।
फिर वो स्कूल आई ही नहीं।
हम्म।
उसको लगता होगा कि मेरे मेरे क्लास की किसी बच्ची ने मुझे इस हाल में देखा है घुंघरू बांध के प्रतीक्षा करते हुए। मेरी तो समझ में बहुत कुछ नहीं आया, लेकिन बाद में अर्थ खुला। तो मैंने उसके जीवन की कल्पना की। आपातकाल में मैंने सुना कि उसकी माँ जो थी वो वहाँ पर बहुत मीसा के जो आ, मीसा में जिनको गिरफ्तार किया जा रहा था वहाँ पे उसको आश्रय देती थी। फिर मैंने कुछ कल्पना से कुछ इतना हाहाकार मेरे भीतर था, मुझे लगता था कि मेरी ही आँख मिली इसीलिए वो स्कूल नहीं आती है। उस गिल्ट में, उस अपराध बोध में मैंने उसके जीवन की कथा लिखी।
और ये ही इस तरह से मेरी कथा जीवन की, उपन्यास की शुरुआत थी।
और वो आप निरंतर अभी लिखती ही आ रही हैं और स्त्रियों के लिए तो आपने बहुत ज़्यादा लिखा है।
हम्म, लगातार। हाँ, क्योंकि हम लोगों के यहाँ मध्य वर्ग में होता क्या है रिशु, मिलना ही ज़्यादा स्त्रियों का, हमें हमें पुरुषों के साथ मिलने का बहुत मौका ही नहीं दिया जाता।
जी। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने पुरुषों के लिए नहीं लिखा, आपने पुरुषों के लिए भी लिखा है तो जी, बल्कि बल्कि कई बार लोगों की शिकायत रहती है कि जब भी अ, न स्त्री इंटरव्यू कर रही है कोई और सामने स्त्री ही बैठी है तो स्त्रियों की ही बात करती हैं, पुरुषों की नहीं करती हैं।
हाँ, लिखा है बिल्कुल। हम्म हम्म
तो मैं आज आपसे कहूँगी आप पुरुषों के लिए जो आपने कविता लिखी है उसको ज़रूर सुनाएँ।
हम्म। क्यों नहीं, क्यों नहीं। बाद में जब मेरी अ, मेरी आँखों में माँ की आँखें भर गईं और मैं माँ की आँख से पूरा संसार देखने लगी, तो मैंने बहुत तरह से अपने छात्रों को, अपने बच्चों के दो बच्चों को, बच्चों के दोस्तों को निवेदित कई कविताएँ लिखी।
जी। हुँ। जी। हुँ।
एक आदर्श पुरुष गढ़ने की जो हमारी संकल्पना है, उस पर मैंने बहुत लिखा है। ये थेरी गाथा एक काल्पनिक संवाद है, तरह तरह की सरणियों से आई स्त्रियों का बुद्ध से काल्पनिक संवाद, क्योंकि अहिंसा कातर समय में हम रह रहे हैं और हम हर पुरुष में नया बुद्ध ढूंढ रहे हैं, तो ये एक तरह से तो पुरुषों को ही निवेदित है सारा।
जी। हुँ। हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल सही।
तो एक कविता मैं सुनाती हूँ। मेरा एक छात्र था, जब वो नया पिता बना, उस समय की घटना उसने मुझे बताई।
हाँ।
हम लोगों के समय तो नहीं जाने देते थे प्रसूति गृह में पिता को, लेकिन ये गया था तो उसने जब मुझसे आके कहा तो मैंने ये कविता लिखी।
हुँ। अच्छा।
प्रसूति गृह में पिता, एक पुराने छात्र के लिए जो अब नया पिता है। डॉक्टर ने कहा, वक्त बदल गया, आप लेबर रूम में जाएं। पितृत्व भी बड़ा अनुभव है जीवन का, साक्षी बने जन्म का। थोड़ा लजाता हुआ मैं भीतर गया तो वह पहचान में नहीं आई। पीड़ा के उत्कर्ष पर भी उसने कहा मुस्कुराकर, देखो तो क्या मेरा हाल हुआ। दो दो दिल धड़क रहे हैं मुझमें, चार चार आँखों से कर रही हूँ आँखें चार मैं महाकाल से। कहती हुई यह वह फैल गई पूरी पृथ्वी पर, उसके आवेग से थरथरा उठे सब पर्वत। ठेल दिया उसने पहाड़ों को पैरों से एक तरफ। उठ रही थी उससे ऐसी उसासें, कांप कांप उठते थे उसकी उसासों से जंगल। इंद्रधनुष के साथ रंगों से था वह बिछौना सोना मौना। जन्म ले रहा था एक नया पुरुष, उसके पातालों से जिसका खाका खींचती थी वह रोज सुबह मुझे चाय देती हुई। कहती थी आकाश में जगता सूर्य देखकर, बेटी हो तब तो चिंता ही नहीं, बेटा अगर हो तो हो सुबह का सूरज, उसमें प्रचंडता नहीं हो। लोभ, क्रोध और कामनाओं के अतिरेक से पीड़ित ओजोन छिद्र भेदता अतिशय पुरुष नई धरती के किस काम का। खुद अपना पुरुष गढ़ेगी नई धरती अब, स्वस्थ होंगी धमनियां उसकी और दृष्टि सम्यक। उसके उन उन्नत पहाड़ों से फूटेगी जब दुधैली रोशनी, वह पिएगा। अंधियारा इस जग का अंजन बन उसकी आँखों में सजेगा। झूलेगी अब पूरी कायनात झूले सी, फिर धीरे धीरे बड़ा होगा नया पुरुष। संबुद्ध प्रज्ञा से शासित शासित अनुकूलित प्रज्ञा का प्यारा भरतार। प्रज्ञा को सोती हुई छोड़कर जंगल, इस बार लेकिन वह नहीं जाएगा। मेरी माँ भी कुछ कुछ ऐसा ही देखा करती थी क्या सपना, जब मुझको टखनों पर बैठा कर झूला झुलाती हुई गाती थी, नया बीती उठे पुराना बीती गिरे, बीती यानी भित्ति, नई दीवार उठे पुरानी गिरे। लेकिन उठे ही क्यों कोई दीवार, उठे आदमी उठे। उठ रहा है धीरे धीरे माँ के ही टखनों पर एक नया आदमी। कितनी सदियां बीत जाती हैं एक अदद आस फूल जाने में, कितनी लंबी होती है बाबा नन्ही से नन्ही इच्छा की उड़ान।
बहुत शानदार और इतनी अच्छी आपकी कविताएँ हैं, आपका जो कविताओं का संग्रह है, दिल करता है कि बस बैठे रहो और उनको सुनते रहो। तो आगे भी मैं आपसे एक कविता सुनूँगी आपकी, लेकिन कुछ मन में सवाल भी आ रहे हैं। आप प्रोफेसर हैं इंग्लिश की और आपको जो अवार्ड मिला है वो हिंदी के लिए मिला है, तो किस तरीके से दोनों भाषाओं में सामंजस्य आपने बिठाया?
देखो ना, जितनी हर भाषा एक खिड़की है, एक खिड़की की तरह हर भाषा खुलती है हमारे सामने। तो जो जितनी भाषाएँ जानता है उसके जीवन में उतने वातायन खुले होते हैं। जयपुर का हवा महल देखा है, कितनी खिड़कियाँ हैं वहाँ, और क्रॉस वेंटिलेशन हाँ।
जी बिल्कुल, बहुत सारी।
होता रहता है, कहीं कुछ जबद्दा नहीं भीतर। हमारे यहाँ आदर्श स्थिति क्या है, एक एक तरह से आए एक तरफ, दूसरी तरफ से जाए, और यह आवाजाही सांसों की हो या विचारों की हो या भावनाओं की है हो, आदान प्रदान जो है, ये जो संवाद करने की क्षमता है, संवादात्मक होने की क्षमता है, वो सबसे पहले प्राण भाषा में चाहिए।
हम्म। जी। हम्म।
और जितनी भाषाएं जानेंगी उतनी खुशबुएं आपकी तरफ आएंगी। जैसे पानी जब बरसता है धरती पर तो एक ख़ास सौंधी गंध उठती है, ऐसे हर भाषा के औषधि से एक ख़ास तरह की औषधि गंध उठती है, एक नई तरह की उससे वो उठती है खनिज गंध, और वो जब भर जाती है फ़िज़ा में तो एक ज़्यादा संवादी माहौल पैदा होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम जिन दिनों पढ़ रहे थे अंग्रेज़ी, इसलिए पढ़े कि वो पढ़ते रहे हम लोग कि उन दिनों अनुवाद की भाषा अंग्रेज़ी थी, सेतु भाषा।
हम्म। हम्म।
अब हमने हिंदी में भी खुले आ, खुले हाथों से खुली बाहों वाली भाषा बनाई हिंदी को।
जी।
स्वाधीनता संघर्ष की भाषा थी ना वो, तो उसने आधुनिकता के गर्भ से जन्मी थी और उसने इतने सारे अनुवाद अब संभव किए। तो भाषाओं का जो सबसे बड़ा खजाना होता है साहित्य में, और साहित्य का अनुवाद अगर सेतु भाषा के सहारे अपने पास आता है तो हमारे विश्व दृष्टि ज़्यादा गझिन होती है और हम हम अपनी ही जड़ों में ज़्यादा जड़ जा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये एक तरह से एक बहुत बड़ा, मतलब जैसे मैं तुम्हें उदाहरण दूं, जैसे हम लोगों ने रूसी जितना भी क्लासिक साहित्य पढ़ा था वो हिंदी या अंग्रेज़ी अनुवाद में पढ़ा था, पीपल्स पब्लिकेशन हाउस से लेकर।
जी।
अब एना कैरेनिना को अगर तुमने पढ़ा है तो तुम्हें किसी रूसी को में वो दिखेगी, रूसी स्त्री में वो दिखेगी।
हम्म।
अगर तुमने कोई जर्मन साहित्य की कोई ऐसी पात्र पढ़ी है, चाहे रिल्के की कविताएं पढ़ी हैं अगर, और तुमको वहाँ का की कश्मकश जाननी है तो पूरा लगता है कि पूरा विश्व जो है सचमुच ग्राम हो गया अगर उसका साहित्य अनुवाद में, अपनी भाषा के अनुवाद में, तब वो ज़्यादा अपना लगता है।
हम्म। हम्म।
तो किसी को जैसे मुझे लगता है कि नए घर में ब्याहते हैं ना, ब्याह लाते हैं बेटी, वैसे हम नए अन्य साहित्य की कृतियाँ अपने घर में ब्याह लाते हैं और नए घर में आने पे जैसे नए ढंग से एडजस्ट करना होता है, वो कविता कहानी कर जाती है।
जी, जी, जी। हम्म।
और ये इसमें चित्त का एक अलग तरह का अनुशासन विकसित होता है।
बिल्कुल, जैसा अभी आपने अनुवाद को लेकर बात की तो मन में एक और प्रश्न आया कि अनुवाद साहित्य का ट्रेंड चल रहा है, हिंदी में अनुदित रचनाएं बढ़ रही हैं, इससे हिंदी का भला होगा?
भला तो हमेशा दिल खोल, दिल के दरवाजे जब खुलेंगे भला ही भला होगा। ये दिल कहीं भी दरवाजे में जकड़न नहीं होनी चाहिए।
जी। हम्म, हम्म।
जितनी खुशबू आएंगी, जितनी तरह की हवाएं आएंगी, उतना ही भला। हमारे जीवन का उद्देश्य अपने को अवरुद्ध करना नहीं है, जितनी गांठें हैं, गिरहें हैं, खोल देना है।
हम हम सब समय की सीमा से बंधे हुए होते हैं।
हाँ।
सवाल बहुत सारे मेरे मन में हैं, इसलिए अ, मैं जल्दी-जल्दी से कुछ आपसे सवाल कर लेती हूँ।
ठीक है, छोटे छोटे।
<laughs> जी, आज के समय की कविताओं की आलोचना की कसौटी क्या कुछ होनी चाहिए, क्या लगता
मर्म स्थान को छूना चाहिए। हाँ। आपके भीतर आपका ही कोई आदर्श छुपा है जो आपके भीतर वो सोया है अंदर कहीं, और वो दस्तक देके आपको जगा देती है, वो आपकी ही स्मृतियों को जगा देती है।
जी।
प्रत्यभिज्ञा दर्शन जिसको कहते हैं कालिदास, उसमें आप अपने को ही, चिर परिचित को ही नए अंदाज में पहचान लेते हैं।
हुँ।
तो अच्छी कविता की पहली शर्त है कि आपको लगता है कि वो अपनी ही है, आपके भीतर कोई जाग गया, आपकी स्मृति जाग गई और वो स्मृति जाग के आपको नए सिरे से रच गई, पुराना पूरा ध्वनि से, रस से, किसी भी तरह से, किसी तकनीक से।
हुँ। हुँ। जी। अब अभी बिल्कुल, अभी जैसा कि आपने अंदाज़ को लेकर बात की क्योंकि आजकल की युवा पीढ़ी जो है उसका अंदाज़ भी थोड़ा बदला-बदला है, सोशल मीडिया का ज़माना है। हम देखते हैं कि जब पहले अगर कुछ भी किसी के घर में कोई हादसा हो जाता था या कोई भी कुछ भी ऐसी चीज़ होती थी तो हम लंबा-चौड़ा लिखते थे। अगर फ़ेसबुक की ही बात करें, अब से दो हज़ार अ, बारह की हम बात करें तो अगर किसी ने अपनी फ़ोटो भी डाली है तो उस पे बहुत अच्छा-सा कुछ कविता या कुछ भी लिखते थे। लेकिन आजकल क्या है कि ज़माना थोड़ा चेंज हो गया है, लोग अपने भाव भी इमोजी के ज़रिए प्रकट करते हैं।
हम्म।
इसके लिए आप क्या कहेंगे?
ये है एक आपाधापी सी मची हुई है और शब्दों, भाषा का पूरा विकास, चित्त का विकास बहुत जीवन का उद्देश्य है और चित्त का विकास भाषा के विकास से जुड़ी हुई चीज़ है।
हुँ।
जिसकी भाषा का आकाश जितना विस्तृत होगा उसमें उतने शब्दों के पक्षी उड़ेंगे और शब्दों के पक्षी उड़ेंगे तो उनके पाँवों, उनके पंखों की फड़फड़ाहट भी नई तरह की ध्वनियाँ पैदा करेगी।
हुँ। हुँ।
हम लोग भाषा को लेके थोड़ा रोज़गार नहीं मिलता अगर अपनी मातृभाषा में, तो हम ना अपनी भाषा, मातृभाषा में जो भावाभिव्यक्ति का माध्यम है उस पर कम ध्यान देते हैं और कम ध्यान देने से हमारा, समझिए कि हमारा भावाभिव्यक्ति ही अवरुद्ध हो जाती है हमारी, और फिर हम संकेतों से काम चलाने लगते हैं।
जी। हुँ।
हम कहते हैं कि हम बहुत व्यस्त हैं, हमें एक चिट्ठी तक लिखने की फुर्सत नहीं है।
जी।
ये बहाने हैं जो बढ़ाने चित्त गढ़ लेता है कभी-कभी।
जाते-जाते बस आखिरी सवाल, क्योंकि बहुत सारे दर्शक आपको देख रहे हैं और नए जो लेखक हैं उनके लिए क्या कुछ मैसेज आप देना चाहेंगे?
नए लेखकों से कि खूब गप करिए, जो भी मिले, जो सामने आए, उसके दुखों के दुर्ग में प्रवेश कीजिए और उसको, और उसमें हल्की हंसी के साथ, आप हल्की व्यंजना के साथ उसके दुख बाहर लाइए। उसका एक व्यक्ति का दुख, अपने दुखों से बाहर आने का एक ही तरीका है, दूसरे के दुख दूर करने में लग जाना और गौर से देखना, गौर से सुनना और खूब सारा पढ़ना।
जी।
पढ़ना भी लिखने का ही एक हिस्सा है, क्योंकि चित्त विस्तार और अनुभव का विस्तार उसी से होता है, ठीक है।
हुँ। हम्म।
और अहंकार नाम नाम का जो एक पहाड़ पत्थर यहाँ पर है उसको तोड़ देना है। जैसे कि कबीर कहते हैं, फूटा कुंभ जल जल ही समाना, यह तत्कथो ज्ञानी। अहंकार का घड़ा फूटेगा तभी अह, अहम का वयम में मिलन हो सकेगा, बूंद समुद्र में समा सकेगी।
हम्म। बिल्कुल, आप आप तो किसी का भी मिलन करा सकती हैं क्योंकि आपने तो अपनी कविताओं के ज़रिए धरती और आकाश का मिलन भी करा दिया है, क्योंकि दिगंत का अर्थ ही होता है दिशाओं का अंत, तो वो दिशाओं का अंत भी आपने अपनी कविताओं के माध्यम से करा दिया। और मैं तमाम दर्शकों से यहाँ पर ये कहना भी चाहूँगी कि आप भी इस कविता संग्रह को मंगाइए और ज़रूर पढ़िए क्योंकि बहुत ही अच्छी कविताएं इसके अंदर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अनामिका जी हमसे बातचीत करने के लिए।
रेशु, बहुत धन्यवाद आप।
और इसी के साथ कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।